हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब घर पर अच्छे से होंगे। तो मैं आपका वेलकम करती हूँ अपनी हिंदी क्लास में। तो हम आपकी बुक अंकुश हिंदी पाठमाला भाग 4 पढ़ रहे हैं, यानी कि क्लास 4 आपकी बुक पढ़ रहे हैं। हम आपका लेसन नंबर 7 पढ़ रहे थे, जहां चाह वहां राह। यानी कि जहां पर अगर इस तरह का कोई हादसा हमारे साथ हो जाए तो हम मायूस ना हो। जहां पे हम चाहेंगे वहां हमारे लिए रास्ता बन जाएगा, ले, लेकिन हमें हिम्मत रखना होगा, हिम्मत से बात करनी होगी, हिम्मत को नहीं छोड़ना होगा। अगर हम हिम्मत से काम लेंगे तो हमारा सारा काम जो है आसान होगा, खुद ब खुद हमारे कामयाबी के रास्ते, हमारे आगे रास्ते खुलते जाएंगे। ठीक है बच्चों, तो ये हमने पढ़ा था, शीला और उसकी माँ की स्टोरी थी ये। शीला ये बच्ची है, इसकी माँ ये है, ये दोनों जो है इनको एक लेटर आता है, नानी के तबीयत खराब है बोल के एक तार आता है। तो शीला और उसकी माँ जो है वो नानी के घर जाने के लिए रेडी हो जाती है और जिस बस से वो लोग जा रहे होते रास्ते में उस बस का एक्सीडेंट हो जाता है। शीला की माँ के सर पे चोट आ जाती है और शीला के दोनों हाथ जो है हड्डी, हाथ की जो हड्डियां हैं वो चूर चूर हो जाती है। तो मजबूरन डॉक्टर को जो है उसके हाथ काटने पड़े। अब जब उस टाइम तो शीला बेहोश थी, जब उसको होश में आया तो शीला ने क्या देखा कि उसके दोनों हाथ नहीं, वो बेचारी रोने लगी, फूट फूट कर रोने लगी। उसको उसके अंकल, आंटी, डॉक्टर सबने समझाया, लेकिन वो किसी की बात नहीं मान रही थी। वो बेचारी जो है रोए जाती थी। उस दिन से उसकी माँ ने, शीला की माँ ने जब शीला की ये हालत देखी तो उसने अपने सीने पे पत्थर रख लिया। अपने सीने पे पत्थर रखना मतलब अपने दुखों को जो है देख के दिल पे पत्थर रखना। फिर शीला की उनको हॉस्पिटल में 2-4 महीने रहना था। धीरे धीरे शीला के घाव भी भरने लगे, लेकिन वो बैठे बैठे बोर हो रही थी। तब उसकी माँ उसके लिए एक बुक लेके आती है। ये देखो बच्चों, शीला किताब को देखकर रोने लगती, मेरे तो हाथ नहीं, मैं कैसे लिखूंगी, कैसे पेंटिंग बनाऊंगी, कैसे अपना काम करूंगी, एग्जाम ही नहीं दे पाऊंगी तो मेरा पढ़ना सब बेकार है। शीला ने अपनी माँ से कहा, तो उसकी माँ उसको समझाती है, नहीं बेटा, मेहनत कभी बेकार नहीं जाती, अगर मेहनत करेंगे तो वो कभी बेकार नहीं जाती, तुम सब कुछ कर पाओगी वैसे ही जैसे और, और सब करते हैं। माँ ने उसको समझाया, लेकिन शीला ने फिर कहा, माँ कैसे कैसे कर पाऊंगी, मेरे तो दोनों हाथ नहीं है। वो बेचारी सुबह सुबह कर रोने लगी। शीला की माँ ने उसकी आंखों से आंसू पोंछे, प्यार से उसको समझाया, देखो शीला, जब ऊपर वाला भगवान या खुदा किसी से कुछ छीनता है तो उसके बदले उनको कुछ जरूर देता है। अगर ऐसा नहीं होता तो इंसान का जीना मुश्किल हो जाता है। तुम हिम्मत से काम लो, मैं तुम्हारा नाम जो है एक दिव्यांग स्कूल में लिखाऊंगी। दिव्यांग बच्चों के स्कूल में मतलब जहाँ पे जिनके हाथ पैर नहीं होते, जो बेचारे बच्चे अपाहिज होते हैं, उनका स्कूल है। वहां पे जो है मैं तुम्हारा नाम लिखवाऊंगी, वहां तुम अपनी पढ़ाई पूरी करना।
और तुम हिम्मत हार, अगर तुम इस तरह हिम्मत हारोगी तो तुम्हारे हाथ कुछ नहीं लगेगा। कुछ दिनों के बाद शीला स्कूल जाने लगती है। स्कूल जाती है, लेकिन वो हर टाइम उदास रहती है। लेकिन जब वो एक दिन स्कूल से आई तो वो बहुत खुश थी। तो उसकी माँ ने उसको कहा, बेटी, तुम आज बहुत खुश हो, क्या खास बात है, मुझे नहीं बताओगी? तब शीला कहती, माँ, मेरे साथ एक लड़का पढ़ता है, अनिल, जिसकी आँखें नहीं, वो अंधा है। लेकिन वो अपने आँखों का काम अपने हाथों से लेता है। छू छू कर ब्रेल लिपि से पढ़ते ब्रेल लिपि जो है जो बच्चे देख नहीं सकते, उनको इस लिपि द्वारा पढ़ाया जाता है। उनके, उसने कहा, माँ, उसके पास एक घड़ी है जिसके उठे हुए अंकों, यानी कि उसकी जो उठे हुए अंक बोलते हैं ना बच्चों उसको वो छू कर जो है, उसको समय बताया, नंबर्स को छू के वो जो है समय बताता है। उसे देखकर मुझे लगा जब वो अपनी आँखों का काम हाथों से ले सकते हैं तो मैं अपने हाथों का काम पैरों से क्यों नहीं ले सकती? यहाँ तक हमने पढ़ा था, यहाँ से हम पढ़ेंगे। सुनकर माँ के चेहरे पर प्रसन्नता की लहर दौड़ गई। उन्होंने शीला को सीने से लगाकर कहा, शीला, तुझ तुझ में ये हिम्मत देखकर मैं बहुत खुश हूँ। अब तू कभी पीछे मुड़कर नहीं देखना। बस उसी दिन से वह पैर से कलम पकड़कर लिखने का अभ्यास करने लगी। लिखने के अलावा पेंटिंग बनाना आदि कई काम एक एक कर पैरों से करने लगी। शुरू में उसे अटपटा सा लगता था, दिक्कत भी होती थी, मगर उसकी माँ ने सदा उसका मनोबल बढ़ाया और वह कामयाब होती गई। पेंटिंग तो वो इतनी अच्छी बनाने लगी कि उसने चित्रकला प्रतियोगिता में अपना नाम लिखवाया। उसने भी अन्य बच्चों की तरह भाग लिया। आयोजकों के कहने पर भी उसने उसने अधिक समय नहीं मांगा। देखते ही देखते पैरों से ब्रश पकड़कर ऐसा सुंदर चित्र बनाया। यहाँ तक रखेंगे हम। आप देखो बच्चों, जब उसकी माँ ने ये सुना कि अनिल को देखकर उसको मतलब हिम्मत आ गई, जब वो अपनी आँखों का काम हाथों से कर सकता है और मैं क्यों ना अपने हाथों का काम पैरों से करूँ। जब उसकी ये हिम्मत देखी तो उसकी माँ के चेहरे पर प्रसन्नता की लहर, यानी कि खुशी से उसकी माँ चहक गई, उसकी खुशी की उसकी सीमा नहीं, मतलब इतनी खुश होगी उसकी माँ। उन्होंने शीला को अपने गले लगाया और शीला से कहा, बेटी तुम्हारी ये हिम्मत देख के मैं आज बहुत खुश हूँ, तुम अब कभी पीछे मुड़कर नहीं देखना। बस उस दिन से शीला ने क्या किया, देखो पैरों से कलम उठाने लगी, उससे पढ़ने लगी, लिखने लगी, उसके अलावा वो देखो पेंटिंग करने लगी। एक एक करके वो अपना हर काम पैरों से करने लगी। शुरू में उसको थोड़ा अटपटा यानी कि अजीब सा लगा, दिक्कत आई, मगर उसकी माँ ने उसका मनोबल, उसकी हिम्मत बढ़ाई, उसकी ताकत बढ़ाई, हमेशा उसका साथ दिया और वो कामयाब होती गई। पेंटिंग तो वो इतनी अच्छी अच्छी बनाती थी कि उसने एक ड्राइंग कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया। वहाँ पर जो जिन्होंने ये प्रोग्राम वो किया था शुरू किया था, जिन्होंने इस प्रतियोगिता को शुरू किया था, उन्होंने जितना टाइम दिया था, उससे, उस टाइम से भी पहले जो है उसने उसको कंप्लीट करके एक खूबसूरत सा चित्र बना के उनको दिखा दिया। तो बच्चों, कभी भी हिम्मत मत हारो। देखो, शीला बेचारी के दोनों हाथ नहीं है, फिर भी वो जो है अपने पैरों से हाथों का काम करे, हिम्मत से काम ले रही। तो इस तरह आप लोगों को, आप लोगों को भी कभी भी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, ठीक है? हमेशा जो है हिम्मत से काम लेना चाहिए। इंशाअल्लाह आप लोगों को भी कामयाबी ज़रूर मिलेगी। तो यहीं तक रखेंगे, आगे का लेसन हम कर, कल पढ़ेंगे। अल्लाह हाफिज़, थैंक यू.